पिछली वीडियो में हमने बताया था Odescent क्या है साथियों आज के वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि Odescent में आप अपनी ID को कैसे एक्टिवेट करेंगे क्योंकि ID एक्टिवेट होगा तभी आप आगे income कर पाएंगे चाहे वो trade income हो या फिर जो है network income हो या team more income हो ये स सारे तो चलिए आज के वीडियो में हम Odescent में अपनी ID को कैसे buy करते हैं purchase कैसे करते हैं और ID एक्टिवेट कैसे करते हैं उसके बारे में हम जाते हैं तो सबसे पहले हमने जो है Odescent को login कर लेता हूँ मैं यह हमारा website खुला हुआ है और मैं Odescent को login करता हूँ और login करने के कर सकते हैं mobile है तो mobile से कर सकते हैं अब laptop में यह चीज़ देखेंगे कि यहां पर जो है हमारा dashboard subscription वैले transaction यह हमारे left hand side में आएगा और यह चीज़ आपको mobile में जो है right hand side में ऊपर में three lines दिखेगा उस पर click करेंगे तो वो menu आपका नजर आ जाएगा हमारा menu जो है left hand side में laptop में दिखता है तो यह समझ में आएगा बाकी सारा process सेम के सेम होता है laptop में थोड़ा बड़ा होता है तो screen पूरा दिखता है और mobile में जो है आप menu में जो है three line पे click करेंगे तो वो menu आएगा तो दोस्तों सबसे पहले तो हम बात कर रहे थे कि अपनी ID को activate कैसे करेंगे तो activate करने के लिए आप जो भी package लेना चाहते हैं जैसे कि यहाँ पर subscription है अब इसमें बहुत सारे subscription है यह ATM का subscription है पचास सो डॉलर धाईसो पांसो एक हजार तीन हजार पांच हजार दसजार डॉलर यह ATM का है अगर बोट का है तो यह बोट का है तो आपने जो भी membership लेना है आप बोट ले सकते हैं और ATM लेना चाहते हैं तो ATM ले सकते हैं लेकिन अगर आपको लगता है कि जो सभी ले आप अगर चाहते हैं कि 100 डॉलर का जो है आप बोट membership ले तो कैसे subscription करेंगे चलिए देखते हैं तो यहाँ पर आप ऊपर में यहाँ पर देख रहा होंगे यह जो लिखा हुआ है टॉप लिखा हुआ है दोस्तों सबसे पहले आपको इस website पे जो है टॉप अप करना होगा $100 जब यहाँ पर आ जाएगा आपका बगल में amount 100 होने लगेगा उसके बाद आप यह subscription ले पाएंगे तो amount हम कैसे लाते हैं तो सबसे पहले टॉप अप पे क्लिक करते हैं टॉप प ATM में तो $50 भी है तो आप मालिया यहाँ पर $50 लिख भी सकते हैं तो साथ ही हम मालिया यहाँ पर $100 के बादे में बात कर रहे थे 100 डॉलर पर हमने क्लिक कर लिया और $100 पर क्लिक करने के बाद यह next का बटन है आप देख रहे होंगे इस next पर आपने क्लिक करना है अब जब next पर क्लिक करेंगे तो आपके पास एक और कुछ options आएंगे कि आप इसमें से किस के थुरू जो है payment करना चाहते हैं आप जो है BNB के थुरू करना चाहते हैं या BTC के थुरू करना चाहते हैं या USDT जो है BEP20 के थुरू करना चाहते हैं या USDT TRC20 के थुरू करना चाहते हैं आ आपके पास जो भी है, आपके बाइनस में जो भी है, उसके थूरू आप कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर लिजए ज़्यादा तर लोग जो है BEP20 पर करते हैं, तो BEP, USDT BEP20 पर मैंने कर दिया, आपके पास जो है, वो option आपके पास खुला हुआ होता है, और सबसे नीचे में य आप नीचे में आ रहा है, आप इस पे जो है क्लिक करेंगे, यहाँ पर देख रहे हैं, एमाउंट 100 डॉलर आ चुका है, आप क्वाइन पेमेंट्स पे जब क्लिक करेंगे, तो आपके पास एक QR कोड आएगा, और एक एड्रेस आएगा, जिस एड्रेस पे आपने पेमेंट करना है, आप चाहें तो scan करकर के, बाइनेंस से scan करकर के यहाँ पेमेंट कर सकते हैं, और दूसरा option है, आप इस, इसको जो है, copy करें, और copy करकर के आप अपने बाइनेंस में चले जाएंगे, बाइनेंस में जाकर के, स्पोर्ट से आप जो है, विड्रॉवल लेंगे, और व कैसे ही payment complete होगा साथियों, payment complete होने के बाद जो है, यहाँ पर जो है, आप website पे आएंगे, तो यहाँ पर आप देख रहा होगा, वहाँ पर आपका जो है, 100 डॉलर दिखने लगेगा, आप wallet में जाएंगे, यहाँ पर wallet में क्लिक करेंगे, तो यहाँ पर deposit wallet जो है, 100 points जो है, इसका मतलब हो गया कि आपके पास जो है, 100 डॉलर आ के आ है, अब क्या करना है उसको, अब आपको subscription में जाना है, इस subscription क्लिक करेंगे, अब आपने ATM purchase करना है, तो ATM का 100 डॉलर पे view mode पे क्लिक करेंगे, अगर board purchase करना है, तो board के 100 डॉलर के view mode पे क्लिक करेंगे, और यहाँ पर वीव मोर पे क्लिक करेंगे तो यहां पर देखिए अभी यहां पर वायलेट का पॉइंट कितना जीरो जीरो दिख रहा है लेकिन आपने अगर 100 डॉलर किया होगा तो 100 डॉलर जो है यहां दिखेगा साथियों एक चीज ध्यान और रखिएगा कि जब भी आप अपने बाइने करता है कितना करता है वहां दिखता है बाइनेंस पे तो आप 100 डॉलर कंप्लिट कीजिएगा तो यहां वैलेट के बाइनस में 100 पॉइंट दिखेगा जब 100 पॉइंट दिखेगा सबसे नीचे आईए और सब्सक्राइब नाव पर जब आप क्लिक करेंगे और जैसे ही क्लिक जो है जब आप डैसबोर्ड में जाएंगे तो यहां पर डैसबोर्ड में जो है यहां पर यहां पर जो है सब्सक्रिप्सन का भाइलू दिखने लगेगा 100 का जो है और उसके बाद API दिखने लगेगा टोटल जो है एक्टिब बोट वेगरा यह सारा चीज जो है दिखने ल ऌगेगा और इस तरह से आप अपनी ID को ऍविज़ाय कर पाएंगे, तो साथियो आज का वीडियो आपको मुझे उमीद है कि समझर में आया होगा, अच्छी तरह से अ ACT एक्टिवेट कर लेंगे। अब अगले वीडियो में मैं आपको बताओंगा कि इस Odescent के API को, बोट को अगर ATM purchase किया है तो फिर आपको API Binance से connect नहीं करना होगा, लेकिन अगर आपने बोट purchase किया है, तो बोट को हम कैसे Binance से Binance से connect करेंगे, उस वीडियो को मैं अगले वीडियो में लेकर करके आऊंगा, तो साथियों, अगर ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो like कीजेगा, चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो जरूर कर ले जागा, चुकि अगला वीडियो जैसी आए, आपके तक जो है, नोटिफिकेशन पहुंद पहें, किसी भी तरह का आपडेट होगा, वह आपको समय पर मिलता रहेगा, तो इस तरह से आपको और भी वीडियो समय पर मिलता रहेगा, तो मुझे उमिद है कि आज का वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा लाइक जरूर कीजिए अपने साथियों को share कीजिए ताकि जो है वो भी अपनी ID को activate कर सके तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद साथियों